नमस्कार, Chanakya IAS academy में आपका स्वागत है। किसी भूखे को खाना खिलाना दान के रूप में, पुण्य के रूप में, कर्तव्य के रूप में सबसे अच्छा काम है, जो दुनिया के सभी प्रमुख धर्मों के अंतर्निहित उपदेशात्मक नैतिक विषय के रूप में शामिल है। आखिर यह बात क्यों कही जा रही है? वह इसलिए क्योंकि वर्तमान केंद्र सरकार ने पिछले 2 वर्षों में 800 मिलियन से अधिक लोगों को राशन प्रदान करने के लिए दुनिया भर में अब तक के सबसे बड़े कार्यक्रमों में से एक शुरू किया। उसका उद्देश्य यह सुनिश्चित करना है कि गरीब से गरीब नागरिक को भूखा ना रहना पड़े। जिस कार्यक्रम की यहां बात हो रही है उसका नाम है प्रधानमंत्री garib kalyan anna yojana. केंद्र सरकार ने पिछले सप्ताह यह निर्णय लिया कि प्रधानमंत्री garib kalyan anna yojana बंद की जाएगी। यह योजना 28 महीने पहले इसलिए शुरू की गई थी ताकि महामारी के दौरान आबादी के वंचित वर्ग को सहायता पहुंचाई जा सके। इसके तहत उन्हें 5 किलोग्राम चावल या गेहूं निःशुल्क दिया जा रहा था, मतलब उनसे उसके बदले कोई भी पैसे नहीं लिए जा रहे थे। परंतु इसके साथ ही राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम, जिसके तहत गरीबों को 3 रुपए प्रति किलो की कीमत पर चावल और 2 रुपए प्रति किलो की कीमत वाला गेहूं मिलता है, 81.3 करोड़ नागरिकों तक मुफ्त पहुंचेगा। इससे भारत को 2 लाख करोड़ रुपए से अधिक का खर्च आएगा, जिसे केंद्र सरकार वहन करेगी। अर्थव्यवस्था में गतिविधियां सामान्य होने के साथ ही सरकार के लोगों समेत कुछ ने सुझाव दिया कि इस योजना को बंद कर दिया जाना चाहिए। हम किस योजना की बात कर रहे हैं? प्रधानमंत्री garib kalyan anna yojana की। हालांकि कई बार इसकी अवधि बढ़ाने के बाद यह निर्णय लिया गया था कि इसे वर्ष के अंत तक जारी रखा जाएगा। प्रधानमंत्री garib kalyan anna yojana की वजह से हर महीने 15,000 करोड़ रुपए का आर्थिक बोझ पड़ रहा था। योजना को बंद करना अनिवार्य तौर पर एक अस्थायी उपाय था, लेकिन इसकी बदौलत अहम बचत होगी, ऐसा कहा जा रहा है। सरकार ने राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत निःशुल्क खाद्यान्न वितरण 1 वर्ष तक जारी रखने का निर्णय लिया है। मतलब यहां पर यह बात हो रही है कि प्रधानमंत्री garib kalyan anna yojana के तहत जो निःशुल्क अनाज दिया जा रहा था, अब उसे बंद कर दिया गया है और उसकी जगह पर राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के अंतर्गत जो अनाज गरीबों को दिया जा रहा था और जिसके बदले नाम मात्र के ही जो शुल्क लिए जा रहे थे, उसको समाप्त कर दिया गया है। अब राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत जो निःशुल्क खाद्यान्न वितरण होगा उसकी शुरुआत 1 जनवरी 2023 से होगी। यह भी समान रूप से उल्लेखनीय है कि भारत एक ऐसी आर्थिक स्थिति में पहुंच गया है जहां वह आसानी से इस तरह का कदम उठा सकता है, वह भी कम से कम चोरी, भ्रष्टाचार या लीकेज या रिसाव के कार्यान्वित किया जा रहा है। दिलचस्प बात यह है कि इस योजना के क्रियान्वयन के लिए बड़े पैमाने पर किसानों से सरकार अनाज खरीदती है। हम बात कर रहे हैं पीडीएस की या सार्वजनिक वितरण प्रणाली की, जिसके अंतर्गत वंचित वर्गों को सरकार के द्वारा अनाज मुहैया करा जाता है।
इस प्रकार अर्थव्यवस्था और समाज को दो बार मदद करती है सरकार की इस तरह की योजनाएं। वह कैसे? तो बड़े पैमाने पर खाद्यान्न की खरीद कर खेती को टिकाऊ बनाना ग्रामीण अर्थव्यवस्था की नींव को मजबूत और टिकाऊ बनाए रखने के लिए महत्वपूर्ण है और यह बेरोजगारी को कम करने में मदद करता है। कुछ अर्थशास्त्रियों का यह कहना है कि मौजूदा आर्थिक हालात में सरकार को ऐसे निर्णय से बचना चाहिए था। खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत सरकार वैसे भी खाद्यान्न भारी सब्सिडी पर वितरित कर रही है। मतलब यहां पर यह बात कही जा रही है कि अगर सरकार ने प्रधानमंत्री garib kalyan anna yojana को अगर उन्होंने बंद कर दिया है तो फिर राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत निःशुल्क अनाज देने का कार्यक्रम नहीं चलाया जाना चाहिए था, बल्कि उसके बदले नाम मात्र के ही सही वंचित वर्गों से पैसे लिए जाने चाहिए थे। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत सरकार चावल, गेहूं और मोटे अनाज को क्रमशः 3 रुपए, 2 रुपए और 1 रुपए प्रति किलो की दर पर वितरित करती रही है। हालांकि कीमतें कम थी और बजट पर इसका बहुत अधिक असर नहीं पड़ना था, लेकिन यह निर्णय सैद्धांतिक तौर पर पहेलीनुमा है। इस अधिनियम के तहत खाद्यान्न वितरण की बात करें तो यह करीब 81 करोड़ लाभार्थियों का ध्यान रखता है और अनुमान है कि इसकी लागत करीब 2 लाख करोड़ रुपए आएगी। यह स्पष्ट नहीं है कि किन आर्थिक वजहों ने सरकार को यह निर्णय लेने पर विवश किया। महामारी के कारण जब आर्थिक गतिविधियां प्रभावित हो रही थी तब निःशुल्क अनाज वितरित करने की पर्याप्त वजह थी, लेकिन अब इसका कोई तुक समझ में नहीं आता। राजनीतिक दृष्टि से भी यह कल्पना करना मुश्किल है कि सरकार 2023 के अंत तक निःशुल्क अनाज वितरण की योजना बंद कर पाएगी, क्योंकि उसके कुछ ही महीनों बाद चुनाव है। मतलब हम बात कर रहे हैं 2024 के आम चुनाव की। चुनावों के करीब होने पर ऐसी योजनाओं को बंद करना हमेशा मुश्किल भरा होता है। ऐसे में जोखिम यह है कि इसे 2023 के बाद भी कुछ समय तक जारी रखा जाएगा, यानी यह निर्णय उससे ठीक उलट है जैसे कि सरकार से अपेक्षा की जाती है। वह इसलिए कि यह बात ध्यान देने लायक है कि सरकार का राजकोषीय घाटा काफी अधिक रहा है और सार्वजनिक ऋण के स्तर को देखते हुए उसे राजकोषीय सुदृढ़ीकरण या कंसोलिडेशन को अधिक तेजी से अपनाने का प्रयास करना चाहिए। हालांकि सरकार ने चालू वर्ष में राजकोषीय घाटे को सकल घरेलू उत्पाद मतलब जीडीपी के 6.4% के स्तर पर सीमित रखने की अपनी प्रतिबद्धता दर्शाई है, मतलब सरकार कमिटेड है। लेकिन धीमी वृद्धि के साथ आने वाले वर्षों में कंसोलिडेशन और मुश्किल हो सकता है, राजकोषीय सुदृढ़ीकरण और कठिन हो सकता है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष या आईएमएफ की ताजा कंट्री रिपोर्ट में अनुमान जताया गया है कि चालू वित्त वर्ष की भारत की 6.8% की वृद्धि दर अगले वित्त वर्ष में घटकर 6.1% रह जाएगी। ध्यान देने वाली बात यह है कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने अधिक महत्वाकांक्षी और बेहतर संचार वाले राजकोषीय सुदृढ़ीकरण या फिस्कल कंसोलिडेशन की बात कही है, जो मध्यम अवधि में राजकोषीय टिकाऊपन सुनिश्चित करेगा।
माना जा रहा है कि भारत का कर्ज जीडीपी अनुपात मतलब डेट जीडीपी रेशियो 2021 में 89% के साथ अपना उच्चतम स्तर हासिल कर चुका है, लेकिन मध्यम अवधि में उसके ऊंचा बना रहने की उम्मीद है। अब ऐसी स्थिति में खाद्यान्न से जुड़ा निर्णय बाजार को यह संकेत देता है कि सरकार चुनाव तक राजकोषीय सुदृढ़ीकरण को लेकर धीमा रुख अपनाएगी, जिससे उधारी की लागत बढ़ सकती है। ऐसे में सरकार के लिए काफी महत्वपूर्ण हो गया है कि वह आगामी बजट में सुदृढ़ीकरण का स्पष्ट खाका खींचे, मतलब ये कि राज्य की राजकोषीय स्थिति को मजबूत किया जाए। इस प्रकार हमने इस वीडियो में देखा कि जहां सरकार एक तरफ प्रधानमंत्री garib kalyan anna yojana को समाप्त कर रही है, वहीं इस योजना को दूसरे रूप में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के अंतर्गत ला रही है, जिसके अंतर्गत राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के अंतर्गत अगले एक साल के लिए जो इसके अंतर्गत वंचित वर्ग जो इसका लाभ उठा रहे हैं उनको निःशुल्क गेहूं चावल वितरित किया जाएगा। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.